नमस्कार, बहुत स्वागत है jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. शुरुआत कर चुके हैं नए दिन के सवेरे की, आज के पूरे दिन के हाल राशिफल की। आज का दिन आपके लिए कितना हसीन रहने वाला, कितना सकारात्मक रहने वाला, कितना शुभ रहने वाला है, इसी की पूरी जानकारी लेकर के हम उपस्थित होते हैं आप सबके सामने। आज मुलाकात GHAZIABAD में अगर आप करना चाहें या सरस्वती और कवच प्राप्त करना चाहें तो कार्यालय के दिए गए नंबर्स पर किसी पर भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। JAIPUR से लेकर के INDORE होते हुए PUNE, MUMBAI, अहमदाबाद आदि शहरों का APPOINTMENT चल रहा है। होली के पहले पहले आप इन शहरों में हमसे मिल सकते हैं। प्रोसेस वही है, मिलने के लिए कॉल, व्हाट्सएप। शुरुआत करते हैं आइए jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सर्वप्रथम जानते हैं आज का पंचांग। फाल्गुन माह कृष्ण पक्ष नवमी तिथि दोपहर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक, इसके बाद दसवीं। चंद्रमा वृश्चिक राशि में बारह बजकर सात मिनट तक, इसके बाद धनु में प्रवेश चंद्रमा का। ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा बारह बजकर सात मिनट तक ही, इसके बाद मूल नक्षत्र में चंद्रमा चला जाएगा। योग रहेगा वज्र, तदनुसार दिनांक 25 फरवरी दिन शुक्रवार। राहु काल शुक्रवार का होता है सुबह साढ़े दस से बारह तक और गुलिक काल होगा सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र बिल्कुल वर्जित करते हैं, लेकिन गुलिक काल कहता है कर लीजिए जो करना चाहें, सब कुछ आपके लिए सहज और सुलभ है। आज के AstroQuiz की जानकारी भी आप तक पहुंचने वाली है। आज कौन सा वो प्रश्न है जिसका उत्तर दे करके आप बन सकते हैं भाग्यशाली विजेता। थोड़ा इंतजार करिएगा। आइए शुरुआत करते हैं अब आज के भविष्यवाणी की। मेष राशि, पढ़ने के लिए समय अनुकूल है, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, मन लगेगा उसका रिजल्ट मिलेगा। व्यापार आपके लिए आज ठीक नहीं है, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा, कुछ न कुछ मुश्किलें परेशान कर सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है, मुश्किलों का हल निकलेगा और हो सकता है कि नई नौकरी की संभावना बने। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन में उठापटक है, पति पत्नी के बीच थोड़ा सा परेशान करने वाला वक्त है। लव लाइफ आप पर आज मेहरबान है, हर तरह की शुभता रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट और आंख की समस्या ज़्यादा है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है?
ओम गं गणपतये नमः। भगवान गणेश के इस मंत्र का जाप ग्यारह बार कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? लाल रंग नहीं पहनना है। शुभ रंग आसमानी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृषभ राशि, समय बहुत अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे, इनका लाभ होगा। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। पढ़ाई बहुत अनुकूल रहेगी, मुख्य अवसरों का लाभ देगी। प्राइवेट सेक्टर में अगर आप जॉब करते हैं तो आज उसके लिए समय ठीक नहीं है। आज आपको खुद दिखाई देगा कि कई तरह की दिक्कतें बढ़ रही हैं। सरकारी क्षेत्र में अवसर बड़े मिलेंगे, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभता देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के प्रति अच्छी जिम्मेदारी का निर्वहन होगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ रही हैं, यहाँ पर परिस्थितियाँ आपके हाथों से बाहर जाएंगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? एक चुटकी नमक लेकर के अपनी हथेली पर रखिए और किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। मिथुन राशि, शिक्षा बहुत अच्छी है, पढ़ाई में अवसर मिलेगा, समस्याओं से बाहर निकलेंगे। आज कुछ बड़ा रिजल्ट आपके लिए फेवर कर रहा है, रिजल्ट खुद फेवर करेगा शिक्षा क्षेत्र में। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय बहुत अच्छा नहीं है, हो सकता है बिजनेस में रिस्क लेना आज भारी पड़े, लेकिन अगर प्राइवेट सेक्टर में हैं आप तो इसमें आपको अनुकूलता मिलेगी और हो सकता है कि आज प्रमोशन हो जाए। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज कुछ परिस्थितियां तनावपूर्ण हैं, हो सकता है कि आज बॉस के साथ विवाद हो। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों के लिए कुछ बड़ा करने की सोच सकते हैं। लव लाइफ में उठापटक है, यहाँ समस्या अपने आप आपके समक्ष आ रही है। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम, खांसी और कमर दर्द, ये तीन चार समस्याएं रहेंगी। मिथुन राशि वालों को उपाय क्या करना चाहिए? अपने कंठ पर लाल तिलक लगा दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज लंबी यात्रा मत करिएगा। पीला रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, बहुत सकारात्मक समय है, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा है, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, चिंताएं बढ़ सकती हैं, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र बहुत मजबूत रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में हर प्रकार की शुभता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे, घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, सकारात्मक उद्देश्य की पूर्ति होगी।
लव लाइफ में आज अलगाव की उम्मीद लगती है। लव लाइफ में मुश्किलें बढ़ रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए कर्क वालों को? सरसों का तेल तीन बूंद रखिए हाथ पर, हथेली पर, और ले जाकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है? कर्क वालों को जल्दीबाजी में कोई फैसला नहीं लेना है। ऑरेंज कलर शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी। शिक्षा में हर प्रकार की शुभता है। शिक्षा के लिए अनुकूल समय है। व्यापार आपका अच्छा चलेगा। बिजनेस में परिस्थितियां पक्ष में है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है। प्रमोशन की स्थिति बनेगी। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार से शुभ है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। लव लाइफ थोड़ा सा तनाव देगा। अचानक कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में कमर, बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए सिंह राशि वालों को? गंगा जल अपने दाहिनी हथेली पर रखकर अपने ऊपर छिड़काव करिएगा। क्या नहीं करना है? यात्रा में लापरवाही मत करिएगा, नुकसान उठा सकते हैं आज। ब्राउन कलर शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, पढ़ाई में खूब अवसर मिलेंगे आज। एजुकेशन गजब का है। व्यापार थोड़ा तनाव दे रहा है। बिजनेस में सब कुछ सकारात्मक नहीं दिखाई देता। प्राइवेट सेक्टर अच्छा रहेगा, बड़े अवसर की प्राप्ति होगी। हर हाल में शुभता मिलने वाली है। सरकारी क्षेत्र तनाव दे सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में आज सुधार हो सकता है। आज शादी की चर्चा जरूर कर लीजिएगा। वृश्चिक धनु, ज्येष्ठा मूल नक्षत्र ही ऐसा है। क्या उपाय करना चाहिए आज? पहले स्वास्थ्य बता दें। स्वास्थ्य के मसले पर जुकाम खांसी के साथ साथ हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। हार्ट से संबंधित दिक्कत आ सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? ओम गंगणपतये नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिए। क्या नहीं करना है आज? उतावलापन नहीं दिखाना है किसी काम में। बादामी रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। 25 फरवरी तुला राशि, शुक्रवार।
पढ़ाई पूर्ण हो जाएगी, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं आएगा, हर प्रकार से शुभता रहेगी। व्यापार अनोखा है, बिजनेस में लाभ के अवसर बन रहे हैं, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में आपके लिए रास्ते खुल रहे हैं। आज हो सकता है कि नई नौकरी की संभावना बने। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा तनावपूर्ण स्थिति पैदा करेगा, लेन देन को बहुत ध्यान से करिएगा, बॉस के साथ विवाद हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा, लेकिन लव लाइफ में कुछ न कुछ दिक्कत आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और कमर की शिकायत आज रहेगी। थोड़ा बहुत उपाय क्या करना चाहिए? आज प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को कुछ फल दे दीजिएगा, मौसमी फल। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी नहीं करना है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत अड़सठ। वृश्चिक राशि, समय बहुत अच्छा है आपके लिए, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, अवसर बड़े मिलेंगे। व्यापार के लिए सब कुछ अनुकूल है, रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी के लिए समय थोड़ा सा आपके विरुद्ध जा रहा है। नौकरी में, कार्य क्षेत्र में उलझन बढ़ाएंगे आपके ही अपने सहयोगी, साथ काम करने वाले। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ समय आपका बहुत अनुकूल रहेगा, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी, लेकिन लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और लीवर के संबंध में कुछ दिक्कतें हो सकती हैं, जुकाम, साइनस बढ़ सकता है। प्रयोग क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पर माँ दुर्गा को प्रणाम करके एक घी का दीपक उनके चरणों में जला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज काला रंग नहीं पहनना है, सफेद रंग की शुभता है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। 25 फरवरी धनुराशि, पढ़ाई में अवसर मिलेंगे, शिक्षा की स्थिति अच्छी होगी, सुधार होगा, ग्रुप डिस्कशन, स्टडी आदि कर सकते हैं। नए जगह पर कहीं फॉर्म आदि डालने के लिए समय अनुकूल है। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे, अनेक लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है, चिंताओं से आपको मुक्ति दे रहा है। हो सकता है कि आज नई नौकरी की स्थिति बने सरकारी क्षेत्र में, लेकिन उलझन बढ़ सकती है, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के विचार आज मैच कर सकते हैं। आज ससुराल से रिश्ते को मधुर करना ना भूलेगा। लव लाइफ आप पर आज बहुत अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? माँ दुर्गा को प्रणाम करके कंठ पर लाल तिलक लगा लेना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज यात्रा लंबी नहीं करनी है। बैंगनी रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। 25 फरवरी शुक्रवार, मकर राशि। शिक्षा के लिए आज आप विचार करके कदम बढ़ा सकते हैं, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी।
नई जगह एडमिशन होगा। व्यापार आपके लिए आज ठीक नहीं है, रिस्क मत लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी, चिंताओं से मुक्ति दे रहा है। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ चिंता तनाव बढ़ सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच सपोर्ट होगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, अलगाव की उम्मीद बन सकती है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, घुटना और ब्लड प्रेशर से संबंधित शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज उपाय के तौर पर किसी जरूरतमंद को कच्चे चावल का दान करिएगा। क्या नहीं करना है, अवसर हाथ से निकलने ना पाए। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत छाछठ। कुंभ राशि, पढ़ाई में बहुत सकारात्मकता रहेगी, शिक्षा की स्थिति अच्छी है, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में हर प्रकार की शुभता है। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ेगा, चिंता थोड़ी सी हो सकती है, नौकरी छोड़ने का मन करेगा। सरकारी क्षेत्र अनुकूल है, यहाँ परिस्थितियाँ आपके पक्ष में हैं, प्रमोशन की स्थिति बन सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच सपोर्ट मिलेगा, एक दूसरे को साथ देंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं होगा, अलगाव की उम्मीद बनती है, ध्यान दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी के साथ साथ माइग्रेन की शिकायत रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? किसी को दवा दे दीजिएगा, मेडिसिन्स। क्या नहीं करना है, अपने इरादे किसी को बताने नहीं है। ग्रे कलर शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, दिनांक 25 फरवरी 2022, दिन शुक्रवार। शिक्षा अनोखी है, पढ़ाई बिल्कुल बेहतरीन, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो थोड़ा अपने आप को संभालने की आवश्यकता है, थोड़ा सा बिजनेस में रिस्क मत लीजिएगा, पार्टनरशिप आपकी टिक जाएगी। प्राइवेट सेक्टर में परिस्थितियां पक्ष में हैं, हर प्रकार की शुभता रहेगी। सरकारी क्षेत्र आप पर भारी पड़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन को लेकर सजग रहें। लव लाइफ बिल्कुल ठीक है, हर प्रकार से शुभ है, शादी की चर्चा कर सकते हैं, कोई नया प्रपोजल भी मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर मीन राशि वालों को ओम अंग अंगारकाय नमः मंगल की इस खास मंत्र का जाप करिए। क्या नहीं करना है आज? विवाद नहीं होने देना है। लाल रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
तो राशियों का हाल जाना आपने, मेष से लेकर मीन तक बारी आ गई है अब आज के भाग्याक्षर की। लेकिन पुनः बता देते हैं कि अभी आप हमसे GHAZIABAD मुलाकात कर सकते हैं, हम GHAZIABAD में विद्यमान हैं। और इसके बाद JAIPUR, INDORE और बाकी के शहर MUMBAI, PUNE, अहमदाबाद, उदयपुर मिलने के लिए समय सुनिश्चित किया गया है। देख लीजिए, स्क्रीन पर नंबर चल ही रहा है, व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेष से लेकर मीन तक अब आज का भाग्याक्षर। मेष च अक्षर, वृषभ ल, मिथुन न अक्षर, कर्क ख, सिंह ह अक्षर, कन्या स, तुला म अक्षर, वृश्चिक झ, धनु र अक्षर, मकर फ, कुंभ प अक्षर, मीन भ। ये आपके शुभ भाग्याक्षर हैं, जिन्हें सादे चौकोर कागज पर लिख करके अपने पास रख लीजिएगा, लाल रंग वाले इंक से, और फिर देखिएगा कितना बेहतरीन लाभ आपको होगा। आज का AstroQuiz, प्रेम में असफल करने वाला ग्रह है? ए शनि, बी राहु, सी शुक्र, डी चंद्र। ध्यान दीजिएगा, जल्दीबाजी मत करिएगा, बहुत समझ करके उत्तर दीजिएगा। ज्योतिष का बहुत गूढ़तम प्रश्न है ये, तुक्का ना मारिएगा, पूछ करके ही मैं आपसे फिर मैं सेलेक्ट करूंगा। अगर आप तुक्का मार करके जीते हैं तो अब मैं ये सोचा हूं कि भले कोई विजेता ना बने, लिख के आ जाएगा कि कोई भाग्यशाली विजेता नहीं है, सबने गलत उत्तर दिया, ये भले हो जाए, लेकिन आप जानकारी रखिए। मेरे कार्यक्रम अगर आप देखते हैं तो निश्चित रूप से आपको वहां से सटीक जानकारी मिल जाएगी। दिए गए नंबर पर आप, अ, व्हाट्सएप या टेलीग्राम करें अपने दो फोटोग्राफ के साथ। चलिए बढ़ते हैं आगे और अब जानते हैं आज की सक्सेस की। सात चावल के दाने किसी पौधे के नीचे उल्टे हाथ से डाल दीजिएगा। ये ज्येष्ठा नक्षत्र का विशेष प्रयोग है। मघा में प्रवेश होने से पहले इसे कर लीजिएगा, अर्थात सूर्योदय के बाद जल्दी करिएगा। अब बात जानते हैं आज का शुभ जन्मदिन अर्थात आयुष्मान भव। दिनांक 25 फरवरी को जो पैदा हुए हैं उनके लिए प्रयोग है, किसी स्कूल में दो पीपल के पौधे लगा दें और किसी बुजुर्ग को दवा का दान कर दीजिएगा, ये आपके लिए शुभ होगा। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, ज़रूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु दान करें और किसी पब्लिक प्लेस पर कुछ पौधे रोप दीजिएगा। बस इतना करिए। हमारी शुभकामनाएं आप लोग के साथ हैं।
कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर हम बता देते हैं। बहुत आसान सा कल का हमारा प्रश्न था AstroQuiz में, छोटे भाई के विषय में अध्ययन के लिए कुंडली का कौन सा ग्रह देखा जाता है, और सही उत्तर था ए मंगल। मैक्सिमम लोगों ने सही उत्तर दिया है। आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं और बधाइयां। आइए आगे बढ़ते हैं और अब उनसे बात करते हैं जो भाग्यशाली बने हैं।
हेलो।
जी विवेक कांत जी बोल रहे हैं?
हाँ सर, प्रणाम।
विवेक कांत जी, श्री राधे, संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ।
हाँ सर, प्रणाम प्रणाम।
आशीर्वाद भैया। कहाँ से बात कर रहे हैं आप विवेक कांत जी?
हम सर ये आजमगढ़ जिला पड़ता है, निजामाबाद तहसील है।
अच्छा विवेक कांत जी, आज बधाई हो, आप भाग्यशाली दर्शक बन गए हमारे विजेता।
जी सर, धन्यवाद, प्रणाम सर।
और बिल्कुल सही आपने उत्तर दिया है, ए मंगल सही उत्तर है, जो छोटे भाई के संबंध में जाना जाता है उसी से विचार करते हैं।
जी। जी।
क्या करते हैं पांडे जी आप?
जी। सर अभी तो घर ही पे हैं, जो है सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किए हैं और पिछले दो साल पहले कंस्ट्रक्शन वगैरह काम करते थे, दो साल से घर ही पे बैठे हैं।
अच्छा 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 अच्छा, कुछ काम वाम और नहीं शुरू हुआ?
जी। नहीं सर, अभी दस पंद्रह दिन से ही ऑटो कैड वगैरह में एडमिशन कराए हैं और फिर काम तो बंद है, बाहर डिस्टर्ब दो तीन साल से चल रहा मामला।
जी चलिए, अभी आपकी कुंडली देखी जाएगी। विवेकानंद जी कब से देख रहे हैं jyotish disha?
जी अरे करीबन अ, साल भर से देख रहे हैं आपका, साल का सात आठ महीने से देख रहे हैं।
अच्छा, तो जानकारी आपको इसी बहाने मिल गई कि छोटे भाई के लिए मंगल से अध्ययन किया जाएगा।
जी जी जी, हाँ, आप ही के कार्यक्रम से जो है।
चलिए, बहुत खुशी है, बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। विवेकानंद जी अपने विषय में जानना है किसके विषय में?
जी
किसके विषय में जानकारी चाहेंगे कुंडली के माध्यम से
सर, अपने ही बारे में, बस हमारे ही बारे में कुछ बताना चाहे बताइए सर।
बताइए। आप डेट ऑफ बर्थ बताइए पांडे जी,
जी।
अपनी जन्म तारीख बताएं।
ग्यारह जून सन उन्नीस सौ पचासी है।
11 जून 85। टाइम बताइए।
उन्नीस सौ पचासी।
जी, जन्म समय बताइए।
जन्म समय शाम के सवा पाँच बजे है।
कहाँ का पैदाइश है?
आजमगढ़, आजमगढ़।
पूछें, क्या प्रश्न है आपका?
सर करियर के संबंध में सरकारी जॉब लगेगी कि प्राइवेट में, कि कौन सा सेक्टर ठीक रहेगा सर? सिविल से डिप्लोमा किए हैं और सर सजेशन दिए आप अपने माध्यम से।
जी, आपका वृश्चिक लग्न है और मीन राशि है, नवमांश कन्या लग्न का है और वर्तमान समय में पांडे जी आपकी दशा चल रही है दो हज़ार उनतालीस तक शुक्र की।
जी। जी। जी।
जी।
दिसंबर 22 तक शुक्र में शुक्र है, 7 डिग्री का लग्न है आपका। बृहस्पति शनि वक्री ग्रह हैं और मंगल बुध आपके अस्त हैं।
जी।
अनुराधा नक्षत्र का आपका लग्न है, थोड़ा सा स्लो प्रोग्रेस होगा। रही बात नौकरी की, तो सरकारी नौकरी की संभावना नहीं है,
जी। अच्छा सर।
तो उस दिशा में प्रयास आपके सारे निरर्थक जाएंगे, क्योंकि 85 की पैदाइश है तो ठीक ठाक उम्र भी हो गई है, लिहाजा आप कुछ काम वगैरह के विषय में विचार करिए आप पांडे जी,
जी जी। जी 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 जी। जी।
ठीक है?
जी।
कुछ अपना काम विचार कर लीजिए जिससे उससे कुछ फ़ायदा होने लग जाए। शुक्र राहु आपके छठे में बैठे हैं और शनि केतु बारहवें में हैं। ये कई बार कई तरह के और भी दोष देते हैं।
जी।
पत्नी से बुधवार का व्रत करवा दीजिएगा और स्वतः आप गुरुवार का व्रत कर लीजिएगा।
जी। बुधवार का
पत्नी बुधवार का,
पत्नी हमारी करे
हाँ, और आप खुद गुरुवार का करिए, बृहस्पतिवार का।
सर? मंगलवार का रहते हैं व्रत तो है।
जितना मैं बोलूँ उतना समझें आप पांडे जी।
जी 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 जी।
आप क्या करते हैं वो आप जानें, आप करते रहें, उसमें कोई समस्या नहीं है।
जी।
आपकी कुंडली में विधुर योग है, द्वितीय भाव पर मंगल की दृष्टि भी पड़ रही है, तो बुधवार का व्रत करने से इस योग पर थोड़ी सी शांति मिलेगी, तभी मैं पत्नी से इसका व्रत करवाना शुरू करवा दे रहा हूँ।
जी।
और अभी हम LUCKNOW आए थे तो आप मुलाकात तो नहीं कर पाए, एक बार मिल लीजिएगा व्यक्तिगत तौर पर,
अच्छा सर। अच्छा सर।
ठीक भैया?
जी सर। ये सर किस क्षेत्र में जैसे जॉब हमारा ठीक रहेगा, हमारा सिविल ठीक है कि और कि दूसरा कोई?
चलिए। अरे नौकरी तो खैर संभव नहीं है, कुछ अपना काम करने के लिए विचार करिए जिसमें वस्त्र व्यवसाय है, पेस्टिसाइड्स दवाइयों का व्यवसाय है, खेती किसानी से संबंधित व्यवसाय है, और मंगल आपकी कुंडली में अच्छी पोजीशन पर है।
जी। जी।
फिलहाल दाम्पत्य जीवन के लिए तो नहीं अच्छे हैं, लेकिन बाकी क्षेत्रों के लिए अच्छे हैं। तो आप आ, ये गाय भैंस अर्थात डेयरी प्रोडक्ट, डेयरी का काम भी कर सकते हैं। ये सारे कार्य आपके बड़े बड़े शुभ रहेंगे और आगे भी बढ़ाएंगे, ठीक है?
जी सर। जी सर।
चलिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके पांडे जी, अपना ख्याल रखें। श्री राधे,
ठीक है, ठीक है, प्रणाम प्रणाम।
श्री राधे। तो भैया आप भी भाग्यशाली बन सकते हैं, आपको भी बस केवल सही उत्तर देना है। आज जो हमने AstroQuiz में प्रश्न किया उसका उत्तर फटाफट दीजिए। ज्योतिष का अध्ययन करते हैं तो आपके लिए बहुत ज्ञानवर्धक विषय है। सरस्वती और कवच GHAZIABAD कार्यालय से प्राप्त करने के लिए दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करिए। और 2 मार्च तक अभी हम GHAZIABAD में, इसके बाद 3 तारीख से हमारी यात्राएं आरंभ होंगी JAIPUR, INDORE, PUNE, MUMBAI, Udaipur और फिर बैक टू पवेलियन GHAZIABAD। आज के लिए इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखें, हमें अनुमति दीजिए। हंसते रहें, खिलखिलाते रहें। नमस्कार।